एक वर्ष पूर्वा, तीन सो सत्तर से आजहादी मिल चुकी है, एक साल पुरा हो चुका है, ये एक साल जम्मु कश्मीर के एक नई विकास यात्रा का बड़ा महत्पुन पड़ाव है, ये एक साल वहां महिलाओं को, दलीतों को, मुल्भुत अधिकारों को दिलने देने वाल काल खंड रहा है, ये हमारे सरणार्थियों को, गरिमा पुर्ण जीवन का भी एक साल रहा है, विकास का लाप, गाव और गरिब तक पहुंचाने के लिए, बैक टू विलेजिज, जैसे विशायस अभियान चलाए जा रहे हैं, आई शमान योजना को, बहतरीन तरीके से, आ कि प्यारे देश वासियो, लोग तंतर की मजबुती, लोग तंतर की सची ताकात हमारी चूनी हुई स्थानिय इकायों में, हम सभी के लिए गर्व की बात है की जमु किष्भीर में स्थानिय इकायों के जन प्रतिनीदी, शक्रियता और संवेजन सिल्टा के साथ, बिकान के नए यूग को आगे बढ़ा रहे हैं मैं उनके वही के सभी पंच सरपंचों को रदय से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ विकास यात्रा में उनकी सक्रिय भागिदारी के लिए जम्मु कश्मीर में डी लिमिटेशन की प्रक्रिया चल दे ही है सुप्रिम कौड के निवृत्य नयमूर्ति के देतृत्वों में डी लिमिटेशन का काम चल रहा है और जल्दी से डी लिमिटेशन का काम पूरा होते ही वविश में वहा चुनाव हो जम्मु कश्मीर के M.A.L.E. हो जम्मु कश्मीर के मंत्री गण हो जम्मू कश्मीर के मुख मंत्री गण हो नई उर्जा के साथ विकास के मार्क पर आगे बढ़ें इसके लिए देश प्रति प्रतिभद भी है और प्रयासरत भी है लदाग को केजर सासित प्रदेश बना करके बर्षो पुरानी जो उनकी मांग थी उनकी आकांग्शा सी उस आकांग्शा को हमने पूरा करने का उनको सम्मानिज करने का एक बहुत बड़ा काम किया है हिमाले की उचाईयों में बसा लदाग विकास के नए शिखर की और आगे बढ़ रहा है अब सेंटरल उनिवरसिटी वहाँ पर बन रही है नए रिसर्च सेंटर बन रहे है होटल मेनेजमेंट के कोर्सिट बहाँ चल रहे है बिजली के लिए साड़े साथ हजार मेगावर्ट के सोलार पार्क के निर्मान के योजरा बन रही है लेकिन मेरे प्यारे देश वास्यों लदाक की कई विशेस्ता है उन विशेस्ता को हमें समालना भी है सवारना भी है और जैसे सिक्कीम ने हमारे नौर्दीश्ट में सिक्कीम ने अपनी एक और्गेनिक स्टेट की पहचान बनाई थे वैसे ही लदाक ले करगी लिए पुरा खेत्र हमारे देश के लिए कार्वन नूट्रल ही काई के रुप में उसकी पहचान बना सकता है और इसके लिए भारत सरकार वहां के नागरिकों के साथ मिलकर के एक नमूना रूप प्रेणा रूप कार्मन नूट्रल और वो भी विकास का मोडेल वहां के आवश्यक्ताओं की पूर्ति वाला मोडेल उद्धिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं